एक नेगेटिव पीआर चालू कर दी मेरे को लेके कि ये मिलने भी नहीं गया हॉस्पिटल में abhishek से, ये है वो है। ट्विटर पे ट्रेंडिंग चालू हो गई चीज़ें कि elvish ख़राब आदमी है, ये है वो है, elvish ने तो अपना असली रंग दिखा दिया। भाई no hate to Abhishek, no hate to anybody out there, no.
नमस्कार, मैं आमिना और आप देख रहे हैं news time media. Bigg Boss OTT 2 के विनर elvish yadav बन गए हैं और उन्हें ट्रॉफी के साथ साथ 25 लाख रुपए मिले। इसी शो के दौरान elvish और abhishek काफी अच्छे दोस्त बन गए थे, लेकिन ग्रैंड फिनाले के दौरान abhishek को डेंगू होने के कारण अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा, जिसके बाद लगातार elvish yadav और abhishek की दोस्ती पर सवाल उठने लगे कि आखिर elvish abhishek से मिलने अस्पताल क्यों नहीं गए, जिसके बाद अब खुद elvish yadav ने इस पर चुप्पी तोड़ दी। दरअसल elvish yadav ने आज सुबह ही सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया और उसमें elvish ने खुलासा किया कि आखिर वो किस वजह से abhishek malhan से मिलने अस्पताल नहीं गए।
Abhishek भाई से अभी मिलने चलना है हॉस्पिटल।
यस abhishek भाई।
कितनी दूर है वो वाला हॉस्पिटल?
भाई वो चलते हैं अभी
हाँ? मैं सिक्योरिटी इश्यूज़ की वजह से यहाँ से निकल ही नहीं पा रहा था, बट अब मैं कहा आज लास्ट डे है यहाँ पे, क्योंकि अपने को निकलना है
कहीं और के लिए।
some other place, can't tell, but दूसरी जगह निकलना। मैंने कि तो भाई से मिल के जाएं।
elvish ने अपने YouTube पर बताया कि सुरक्षा कारणों से उन्हें होटल के एक कमरे में बंद कर दिया गया था। elvish ने कहा कि उनका भाईचारा अभी भी जारी है और उन्होंने दिल्ली में मिलने का फैसला किया है। उन्हें अस्पताल जाना था, लेकिन abhishek ने उन्हें बताया कि उन्हें छुट्टी दे दी गई है और abhishek को उनके माता-पिता के साथ दिल्ली के लिए रवाना होते हवाई अड्डे पर देखा भी गया था। elvish ने अपने व्लॉग में इस बात की जानकारी भी दी कि वो किसी दूसरे सिटी जा रहे हैं। हालांकि उन्होंने सिटी का नाम कहीं भी जिक्र नहीं किया, लेकिन elvish की इन बातों से ये तो तय है कि जल्द ही फैंस को एक बार फिर elvish और abhishek की जोड़ी देखने को मिल सकती है। फिलहाल अब Elvish Yadav Bigg Boss OTT 2 तो जीत चुके हैं, लेकिन क्या वो सलमान खान के रियलिटी शो बिग बॉस 17 में जाएंगे? इस पर भी elvish ने जवाब दे ही दिया। उन्होंने कहा कि वो इस सीजन में नहीं जाना चाहते हैं क्योंकि वो घर से दूर बहुत हो गए हैं, लेकिन वो अगले सीजन इसमें भाग लेना चाहेंगे अगर उन्हें मौका मिला।